नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे इस नए वीडियो में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में जो adhigam ki kathinaiaya होती हैं जितनी भी, इनकी संख्या कुल ग्यारह है और इन सभी को मैंने कवर किया है। और पहले पेज पर ये मेन मेन कठिनाइयाँ हैं जो चार जो मेन हाईलाइट की है मैंने, ये चार लिए हैं। जो सारी न कर सके वो इन चार को तो ज़रूर याद रखे और आसानी से समझाऊंगा, बड़ी आसानी से आपको। ये देखिए, इन पर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पूछे गए हैं वो, और जो भी अच्छे अच्छे जो इनसे रिलेटेड क्वेश्चन बनते हैं वो भी इस वीडियो में मैंने शामिल किए हैं। तो फ्रेंड्स चलिए शुरू करते हैं। और पिछले वीडियो में जो आपके डाउट्स थे डिस्ग्राफिया को लेकर इनको, वो भी आपके क्लियर किए जाएंगे इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं पहले के साथ। ये है पहली कठिनाई है अधिगम की कठिनाई, डिस्ग्राफिया। ये होती है लेखन संबंधी समस्या, ग्राफ यानी ग्राफ बनाने में समस्या होती है, ग्राफ लिखने में, लिखने की समस्या है ये। इस तरह से आप इसको याद रख सकते हो। और अगला क्वेश्चन है डिसलेक्सिया। ये सबसे ज़्यादा बार पूछा गया है डिसलेक्सिया, जो तारे ज़मीन पर मूवी बनी है इस बीमारी पर। यह है पठन विकार, पढ़ने में कठिनाई। वाज को सा पढ़ता है और न्यूक्लियर को अनक्लियर पढ़ता है। तो इस तरह का क्वेश्चन भी पूछा गया है कि वाज को सा पढ़ता है, न्यूक्लियर को अनक्लियर पढ़ता है, तो बच्चे को कौन सा रोग है? उसको है डिसलेक्सिया रोग है, डिसलेक्सिया। अगला डिसकैलकुलिया, ये तो आपको याद रह जाएगा, कैलकुलिया यानी कैलकुलेशन, कैलकुलेशन से रिलेटेड यानी गणना में दिक्कत होती है। और अगला देखते हैं, अगला ये तीनों का जोड़ है, समझ लो चार मेन मेन ये डिफ़िकल्टीज हैं, लर्निंग डिफ़िकल्टीज। इनमें ये तीनों का डिस्ग्राफिया, डिसलेक्सिया, डिस्कैलकुलिया, लेखन संबंधी भी समस्या होती है, पढ़ने में भी कठिन, कठिन, गणना में भी और बोलने में भी, बोलने में भी कठिनाई होती है। और बोलने वाला नया जुड़ा है, ये तीनों तो ऐड हो गए, लेखन, पठन, गणना डिस्प्रेक्सिया में। लेकिन बोलने वाला इससे याद ऐसे रखोगे आप कि डिस्प्रेक्सिया यानी खुद को एक्सप्रेस करने में, खुद को एक्सप्रेशंस, खुद को दूसरे के सामने एक्सप्रेस प्रभावित करने के लिए उसमें कठिनाई होती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन है इस पर जो पूछे गए हैं पहले और अच्छे अच्छे क्वेश्चन जो बनते हैं वो हैं। तो ये पहला क्वेश्चन देखते हैं। अगर एक विद्यार्थी इकतीस को तेरह पढ़ता है, छः को नौ पढ़ता है, बी को डी पढ़ता है और एन को यू लिखता है, लिखता है, सॉरी मैं पढ़ता है बोल रहा था, लिखता है। यदि पढ़ता होता, यहाँ पढ़ता होता तो डिसलेक्सिया, पठन विकार किससे है? डिसलेक्सिया, वाज को सा न्यूक्लियर को डिसलेक्सिया। और लिखता से, लिखता या लिखता को हाईलाइट करोगे आप तो ये डिसग्राफिया हो गया, लेखन अक्षमता। हिमाचल प्रदेश टेट में पूछा गया क्वेश्चन है ये, लेखन संबंधी लिखने में समस्या। अगला क्वेश्चन देखते हैं दूसरा।
अधिगम के क्षेत्र में होने वाली अक्षमताओं से निपटने के लिए विशेष सहायता की जिन्हें आवश्यकता होती है उन्हें कहा जाता है। ऑप्शन है प्रतिभाशाली बालक, अधिगम अक्षम बालक, पिछड़े बालक या मंदबुद्धि मंदबुद्धि बालक। तो फ्रेंड्स इसका क्या होगा, देखिए ऊपर जाइए आप, अधिगम के क्षेत्र में होने वाली अक्षमता, अधिगम के क्षेत्र में होने वाली अक्षमताओं से इससे हिंट ले लेंगे आप। अधिगम अक्षम बच्चों को आवश्यकता होती है विशेष आवश्यकताओं की, यानी इनके बारे में ही बात हो रही है, प्रतिभाशाली बाल इनकी बात ही नहीं हो रही। तो फ्रेंड्स आसानी से कर लेंगे ये क्वेश्चन। फ्रेंड्स इन बीमारियों के कारण बच्चे को पढ़ने में दिक्कत होती है। तो चार मेन मेन मैंने आपको बता दिए हैं, ये पांचवी है। जो अच्छे हार्ड लेवल की तैयारी कर रहे हैं वो इनको भी कर लें। टोटल ग्यारह हैं ये, और इनसे संबंधित दो तीन क्वेश्चन और भी हैं। अगली है डिस्थीमिया। डिस्थीमिया होती है गंभीर तनाव की अवस्था। गंभीर तनाव की अवस्था जैसे एग्जाम्स के टाइम में ज़्यादातर बच्चों की होती है, गंभीर तनाव की अवस्था होती है। और अगला है डिस्मोर्फिया। डिस्मोर्फिया होती है अपने आप को दूसरों से सुंदर, लंबा या ताकतवर समझना, अपने आप को दूसरों से कुछ ज़्यादा ही समझना। मोर, मोर मतलब अब दूसरों से कुछ ज़्यादा ही, कि मैं इनसे ताकतवर हूँ, इनसे सुंदर हूँ, लंबा हूँ, इनसे अपने अंगों को दूसरे से अलग ही समझना, ये होती है डिस्मोर्फिया की पहचान रोग की। अगला है अफेजिया। अफेजिया रोग में भाषा संप्रेषण में कठिनाई होती है अफेजिया रोग में, और इससे मिलता जुलता ही है डिस्फेजिया। जब अफेजिया जो ये रोग है ये किसी शारीरिक अक्षमता या रोग के कारण हो, मेनली रोग के कारण कि ये अफेजिया भाषा संप्रेषण में कठिनाई किसी रोग के कारण हो रही है, कोई ऐसा लाइलाज रोग है जिसके कारण टीबी वगैरह कुछ भी हो सकता है, दमा वगैरह, तो ये हो सकता है, इससे आप डिफरेंस कर लोगे। अगला है बुलिमिया। बुलिमिया रोग होता है भोजन ग्रहण की प्रवृत्ति संबंधी समस्या, यानी खाने का नहीं पता होता बच्चों को, खाते ही रहते हैं वो, कई तो जब गला गले तक यहाँ तक भर जाता है उसके बाद भी खाते रहते हैं, उसमें ढूंसते रहते हैं अपने पेट में जगह न हो तब भी उनको ज्ञान नहीं होता। कई बच्चे देखे होंगे आपने ऐसे। और अगला है प्रोजेरिया। प्रोजेरिया कम आयु में वृद्धावस्था के लक्षण दिखाई देते हैं बच्चों में, उनको रोग होता है प्रोजेरिया। अगला है, अगला डिमेंशिया लिया है मैंने, डिमेंशिया, इसके बारे में अभियान भी चलते हैं इस रोग को दूर करने के लिए, दिवस भी बनाया जाता है। तर्क ये होता है तर्क न कर पाना, स्मरण शक्ति कमजोर होना, वो बच्चा डिमेंशिया रोग से पीड़ित होता है। तो फ्रेंड्स आपको ये अच्छी तरह से ध्यान रहेंगे और इनसे रिलेटेड क्वेश्चन और कर लेते हैं कुछ एक। गतिक कौशलों में अधिगम निर्योग्यता कहलाती है, हिमाचल टेट में 2016 में पूछा गया था। तो गतिक कौशल मैंने बताए थे, जो पिछले पेज थे उसमें डिसग्राफिया, डिसलेक्सिया ये हैं जो गत, गतिक कौशल। पहले तो ये देखो, अगले क्वेश्चन से समझ में आएगा आपको गतिक कौशल क्या होते हैं। ये क्वेश्चन बार बार पूछा गया है, ये मैं बता दूं कई एग्जाम्स में मैंने लिखा नहीं, वैसे पहले भी मैंने वीडियोज में शामिल किया है प्रीवियस एग्जाम्स के, ये बार बार पूछा गया है। इनमें से कौन सा सूक्ष्म गतिक कौशल का उदाहरण है? लिखना ऑप्शन है, चढ़ना ऑप्शन है, फुदकना ऑप्शन है, दौड़ना ऑप्शन है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? सूक्ष्म गतिक कौशल का उदाहरण है लिखना उदाहरण है सूक्ष्म गतिक कौशल का। और फ्रेंड्स सूक्ष्म गतिक कौशल ये मैंने लिख रखे, लिखना, पढ़ना, गणना करना, ये सूक्ष्म गतिक कौशल आते हैं। और इसका रोग कौन सा है? डिसएक्सप्रेक्सिया। डिसएक्सप्रेक्सिया रोग में गतिक कौशलों में अधिगम निर्योग्यता, ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो फ्रेंड्स ये आपको अच्छी तरह, और फ्रेंड्स इन विकारों से संबंधित दस पंद्रह मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपके लिए और भी मैं लेकर आऊँगा, यदि आपकी इच्छा हो तो, यदि आप कमेंट्स में लिख के बताएं तो। और फ्रेंड्स आज का मैं क्वेश्चन पूछ लेता हूं जो कि अगली सीरीज फास्ट रिवीजन की सीरीज का वीडियो कल सुबह तक मिल जाएगा आपको, जो वीडियो नंबर छः होगा फास्ट रिवीजन का। अच्छे अच्छे क्वेश्चन उस सीरीज में हैं आपके लिए और आपका भी काफ़ी इंटरेस्ट है उस सीरीज में। और वो क्वेश्चन ये है कि आर टी ई एक्ट दो हज़ार नौ के अनुसार प्राथमिक स्तर पर प्रत्येक साठ बच्चों की संख्या पर कितने अध्यापक होंगे? यानी जिस स्कूल में साठ बच्चे हैं उस स्कूल में कुल अध्यापकों की संख्या कितनी होगी? काफ़ी बार पूछा गया क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो फ्रेंड्स अगले वीडियो में ये क्वेश्चन शामिल भी होगा। तो फ्रेंड्स सबसे पहले पिछले वीडियो में सही जवाब दिया था, शिक्षा मंत्रालय किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है, ये मैंने आपसे पूछा था कि शिक्षा मंत्रालय किस मंत्रालय के अधीन है। उसका सही आंसर है मानव संसाधन विकास मंत्रालय। इसका सबसे पहले आंसर दिया रवि चौटाला ने। उसके बाद हैं रेणु कुमारी ने सही जवाब दिया है और पिंकी राणा, पिंकी राणा, रेणु कुमारी, इन्होंने सही जवाब दिया है। उसके बाद हैं नरेश मीणा, इन्होंने पता नहीं किस क्वेश्चन। उसके बाद हैं सुधीर वर्मा, फिर हैं पंकज सिंह, फिर हैं सुमन वेद, फिर हैं पंकज सिंह और फिर हैं पंकज सिंह और फिर देवकी नंदन पाठक हैं। और देवकी नंदन पाठक इनका डिस्प्रेक्सिया और इनका डाउट क्लियर हो गया होगा। पिछले वीडियो में जो डाउट वाला जो हिस्सा था वो मैंने कट कर दिया है, जिस हिस्से पर आपको डाउट था वो हिस्सा मैंने अब वीडियो वो जो सही सही क्वेश्चन है वो ही शामिल है। तो फ्रेंड्स देवकी नंदन पाठक ने सही जवाब दिया है। फिर माई राम ने प्रशंसा की है, माई जी आपका बहुत बहुत, फिर है दक्ष राम, माई जी का बहुत बहुत धन्यवाद, इन्होंने सही जवाब दिया है। आगे और, और इसके बाद हैं निक्की ग्रेवाल, जिया तस्नीम, नईम सारन, कासिम खान, मेहरूबा नाज, अनुज दीक्षित, रमेश कुमार, कुशाल सिंह, विवेक कुमार, रमनदीप कौर, सुनील कुमार गौर, प्रिया शर्मा, धीरजलाल दामोर, मुरेज, मुकेश कुमार और मिन्नू मान। फ्रेंड्स आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने।